अगर आप 6-7000 रुपए में बड़ेया स्मार्टफोन हूं रहे विद लेटेस फीचर तो मोट्रोला ने अपना नया बजट फोन मोटो ए 13 कल लॉंच किया एंद इसका प्राइस 7000 रुपए रखा है अब रखते हैं इस प्रेशन जादा होती है अच्छा लगता है एक सिंपल नीड डिजाइन मोटोला ने या पर दिया है प्लें बैक है बिल्कुल हलका साना फोन शाइन करता है जब लाइट इस पर पढ़ती है तीन कलर्स में फोन आता है और यह और ग्रीन कलर वेरियंट जो ह अगया थोड़ा सालग है अलग कलर यहां पर है जिसकी वजह से फोन थोड़ा सा डिफेंट लगता है इसको डिफेंट लुक मिलता है और सो कैम्रा पंप यह नहीं है अल्मोस्ट फ्लाट पूरी तरीके से सो बज़ सेग्में तो यह बराप दे बेस्ट लोकिंग स्मार्ट लग रहा है इस पर डिजाइन मेल्स बड़े चीप डिजाइन स्रेंज में हमें मिलते हैं लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है गुट दिंग इस की यसबी टाप सी पोट आपको यहां मिल रहा है स्रेंज में अगेन अप्लास साथ में 3.5 mm audio jack भी है बट बोल्यूम रॉकर का जो प इजी ली आप एकाथ से फोन कोपरेट कर पाऊगे कोई प्रावम नहीं आएगी आपको फोन चलाने में फोन की क्रिप जो है वो भी काफी अच्छी रहती है तो डिजाइन के मामने में इस अगोड फोन अब बात करते हैं इस फोन के डिस्पें यहां पर 6.5 इंस की डिस्प में आपको कोई फर्म नहीं की फोन यूज करते हुए इस रेंज में कुछ दूसरे फोन की तरह डिस्प्रेइड नहीं लगती है इसमें जो अच्छी बात है हाँ बहुत जादा पंची कलर्स आपको यहां पर नहीं दिखेंगे फॉस आइप यहां पर दिखेंगे चिन पर इस रेंज में आपको स्क्रीन पर वेजल मिलते ही हैं हमें फोन की से र्फिशバर घेसरे बात को तो वह इच्छी है घर से बाहर जब आप निकलते हो फोन यूज करते हो तब लिको से पर मिलती सो कोई इसमें अ किया है, so I would say it's a good display for a budget signal smartphone, यहां पर भी काफी सही motor ने काम किया है, अब बात करते हैं, कैमरा की 13MP का सिंगल कैमरा आपको यहां पर मिलता है, यह दूसरा जो सर्कल देखरो आप LED फ्लाश के लिए, सो दोंगे कन्कियूस्ट, 13MP का कैमरा और बजट फोन के हिसाब से कैमरा मुझे डीसंट रहा, टेलाइट में डीस्ट इमिजिस आ रहे हैं यहां पर, कलर्स भी मोर और लेस्ट अच्छे आते हैं, सभी बेसिक शूटिंग मोर्स कैमरा आप में आपको मिल रहे है, ताइम लैप्स आपको मिल रहा है, पोट्रेट मोड फोर्स है, प्रो मोड है, पैनोडम मोड है, अलसो डेडिकेटी नाइट मोड भी यहां पर दिया है, जो आप रात में दिम लाइट में फोटोस को काप्चिर कर सकते हो जिसके थूरू, इवन दो मैं कहूंगा कि नाइट में हर बजट फोन स्ट्रगल करते हैं, प्रीमिम सिफन वाले फोन स्ट्रगल करते हैं, बट यह गिवन दिस ऑप्शन है, इस्टेंज में आपको यहां पर मिल रहे हैं पांच में का पिक्सल का कैमरा, बात प्रोसेसर की कर लेते हैं और इस फोन की प्रफार्मेंस की, तो यूनिसोक T606 चिपसेट के साथ मोटरोला इस फोन में किया है, एंट्री लेवल उक्टागोर प्रोसेसर है जो डेली रूटीन टास्क के लिए अच्छा है, और बेसिक टास्क को एजिली हैंडल करता है, नोकिया की G11 में भी सेम चिपसेट है, मैंने उसमें इस प्रोसेस को टेस्क किया, सो बेसिक मल्टी टास्किंग में मोटरो इथरीन अच्छा चलता है, कॉलिंग, मेसंजिंग, सोशल मेडिया अप्स, आप एजिली उप्रेट कर पाऊगे इस फोन पे, बेसिक मल्टी टास्किंग कर पाऊगे, कोई दिकत आपको यहां पर नहीं आएगी, गुड तिंग इस कि Android 13 आपको इसमें मिल रहा है, तो Android के सबी लेटस फीचर यहां पर अवैलबल है, एंड थर्डीन का जो गो एडिशन यहां पर है, software optimization भी अच्छा है, फोन अटकता नहीं है, and Motorola next to updates भी यहां पर प्रामिस कर रहा है, so Android 15 आप तक आपको जो इसमें प्रेटस मिलते रहेंगे, which is great, also यहां पर Moto की जैसे दूसरे phones की तरह, यहां पर इस टॉक इंड्रोइड है, so कोई ब्लोट वेर यहां पर नहीं है, कोई टेंशन आपको यहां पर नहीं होनी होगी, मैंने जितना इस फोन को यूस किया है, कोई इशु मेने फेस्ट नहीं किया, इनिशली फोन सही चला, बेसिक गेम्स भी आप इस पर खेल सकते हों, अगर ज्यादा गेम आप खेलते हो ना तो यह फोन आपके लिए नहीं बनाए, बजट सग्मिन का फोन है, आप सब बेसिक काम तो कर पाऊँगे, इस पे इच्छे से कर पाऊँगे, दो राइम उप्शन यह बें मिल रहे हैं, 2GB 64GB और 4GB 64GB, एं माइक्रोस्डी कार्ड के लिए एलक्सिया आप इस ओड दिया गया है, यानि कि 2 SIM और 1 SD कार्ड आप इस पे इसली एक साथ चला सकते हो, इसमें बेटरी की बात करें, तो 5000 mAh की बेटरी मिल रही है, इसमें जो लोग इसके 15 दिन में, जो लोग परचेस करने के बंदरा इनके बात तक Jio Network इसमें इसमें उसकरें, उनको साथ सूर्फ एक चैश बैक में मिल रहा है, इसको आप जियो कस्टमर के ऐसे बैसे कंफर्म कर लेना, Now let's come to the conclusion, So, इस प्राइस में Modo E13 एक अच्छा उप्शन हो सकता है, अगर आपको एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए, जिसकी प्रफॉर्मेंस अच्छी हो, जो बेसिक मुल्टी टास्किंग में हैंग नहीं करें, लाग नहीं करें,